आज का दोस्तों हमारा टॉपिक है किचन वेस्ट को ऐसे कमपोस्ट कैसे बनाया जाए अब दोस्तों यहाँ पर हम बहुत सारे किचन वेस्ट को ऐसे ही फेक देते हैं अब यहाँ पर सबसे पहले हैं हम किस तरह से किचन वेस्ट को एक फ्लावर बूस्टर के जैसे यूस कर सक सकते हैं हमारे पास पीटुनियस अभी व्योग रहे हैं अब उनमें बहुत अच्छे तरीके से हमारा कंपोज्ट크 घाल सकते हैं तो चलिए दोस्तों सीखते हैं कैसे बनाएंगे केचिन वेस्ट कंपोज्ट के मेरagar दोस्तों आपको किचिनQU टेर्रेकोट होता भी नहीं है तो हम रोज डे बाई डे इखटा करते रहेंगे हमारा pot भरता रहेगा और एक समय ऐसा आजाएगा जब आपका pot पूरा भर जाएगा compost खाथ को बनाने में soil का बहुत ज़्यादा important role होता है क्योंकि दोस्तों soil के अंदर होते हैं चुटे-चुटे microorganism जो हमारे kitchen waste को बहुत जल्दी पजाने में या फिर decompose करने में मदद करते हैं तो आपको simple layer by layer आपको compost खाथ बनानी है मतलब एक layer हमारे खाथ की होगी और एक layer हमारी soil की होगी इससे दोस्तों हमारी खाथ बहुत जल्दी बन जाती है और आप हर daily basis पे उन्हें shuffle करते रहें मतलब एक बार आपका pot बढ़ जाए तो कम से कम 10 दिन का आप wait करिएगा जिससे सारे microorganism जो नीचे की तरफ जो खाथ रखी वी हमने kitchen waste रखा हुआ है वो अच्छे से decompose होजा है फिर उपर वाली layer को हम shuffle करेंगे जिससे वो नीचे की तरफ चले जाएंगे और उनका भी decompose वाला process स्टार्ट हो जाएगा एक बार आप अपनी सारी की सारी खाथ अपने pot के अंदर डाल दीजिए और आपको हमेशा उसे full sunlight में रखना है जिससे process बहुत जल्दी हो जाएगा और moisture की बिना ये काम नहीं होगा तो हमेशा ध्यान रखें आप जब भी compost खाथ डालें उसमें थोड़ा water add कर लिजिए जिससे moisture बना रहे है और आपकी खाथ बहुत जल्दी decompose होना start हो जाएगी ये सारा process करते करते आपको करीब 10 से 15 दिन लग जाएगे आपका pot बरने में क्योंकि जैसे जैसे आप pot बरते जाएंगे वैसे वैसे ये इसके अंदर से water निकलता जाएगा और आपकी kitchen waste compost नीचे दबती जाएगी तो आप कोशिश करिएगा एक बार अपने pot को पूरा बर दीजे kitchen waste compost से मतलब की बजा हुआ आप कीचन का waste और दोस्तों आप देखेंगे कुछ एक डेड़ महीने में ही आपको ऐसी खाद मिलेगी जो आपके plant के लिए बहुत अच्छी होगी वह nutrition से बढ़ा हुआ होगा चलिए दोस्तों देखते हैं अब हम और क्या-क्या इसमें add कर सकते हैं अब दोस्तों कुछ दिनों के बाद आपके pot के नीचे से dark color का liquid निकलने लग देगा ये भी ऐसे खाद यूज कर सकते हैं तो इसे waste मत होने दीजिए और दोस्तों अगर आप सोच रहे हैं हमने उपर leaf क्यों रखे हुए हैं तो leaf दोस्तों moisture को maintain करने के लिए रखा हुआ था रहे हैं आप 5-6 अंडे की शिलके ले लीजिए और उन्हें क्रश करके आप फिर डालिएगा जिससे वह अच्छे से डीकंपोस हो जाए इन में थोड़ा सा ज्यादा समय लगता है डीकंपोस होने में बट यह भी डीकंपोसिबल आइटम है और आप इसे अपनी किचन विस् क्योंकि दोस्तों इसके अंदर बहुत सारे माइक्रो ऑर्गिनिजम होते हैं जो खाद को जल्दी डीकंपोस होने में मदद करेंगे पॉट के ड्रेने जोल में से जो भी लिक्विड निकलता है आप उसे फिर से रियूस करें फिर से उस अपनी किचन खाद में डाल दीजिए क्योंकि दोस्तों यह बहुत ज़्यादा मदद करता है और बहुत फास्ट प्रोसेस कर देगा आपके किचन विस्ट को डीकंपोस क करने में जब भी आप कोई भी किचन विस्ट एड करते हैं अपने कंपोस्ट बिन के अंदर हमेशा ध्यान रखें आपको स्वैल की एक लेर जरूर बनानिए जिससे यह प्रोसेस बहुत फास्ट हो जाएगा और डीकंपोसिशन जल्दी स्टार्ट हो जाएगा किचन विस्ट कंपोस्ट में आप ऐसी चीज़े यूज़ करें जो इजली डीकंपोसिबल हो आप यहाँ पर गुलाब की पतियां यूज़ कर सकते हैं मटर के चिलके यूज़ कर सकते हैं पत्तागोबी का लेफट आउट पाड यूज़ कर सकते हैं पालक वगेरा जो भी आ आपर आप देख सकते हैं हमारा जो किचन विष्ट कंपोस्ट सब वो dark brown कलर का हो चुका है चलिए दोस्तों इससे छान लेते हैं और चेक करते हैं हमारे पास कितना raw material available हुआ है आप किचन विष्ट कंपोस्ट को छानने के लिए एक मोटी जाली दार चनी यूज़ करें इससे काम आपका बहुत असान हो जाएगा चलिए आप देखते हैं किस सरसे हमारे जो डिकंपोस्ट खाते उससे अलग करेंगे और जो left out part है जो डिकंपोस्ट नहीं हुआ अभी तक उससे separate करेंगे यहाँ पर जो left out part है इससे आप फेकिए ना इससे या तो आप फिर से डिकंपोस होने के लिए छोड़ दीजिए या फिर जब भी आप किसी प्लांट को रिपोर्ट करते हैं उसके बेस में आप डाल दीजिए तो यह बहुत ज़्यादा nutritional प्रोवैड करेगा आपके किसी भी प्लांट को लो जी हमारा organic nutritional से बरा हुआ और kitchen waste compost ready हो चुका है आप किसी भी प्लांट में डाल सकते हैं चलिए दोस्तों मैं सारा के सारा इखटा करता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ आगे हम क्या करने वाले हैं हमारे kitchen waste compost में कुछ ऐसे पार्ट रह जाएंगे जो decompose नहीं होंगे उन्हें हम फिर से reuse कर सकते हैं कुछ करने के लिए या फिर आप directly किसी भी पोट के बेस में डाल दीजिए लो जी हमारी खात तयार हो चुकी है और यह बहुत ही और एकदम फ्रेश खात है दोस्तों आप इसे ड्राय करिए या फिर ऐसे ही डाल दीजिए दोनों ही केस में यह बहुत अच्छा रिजल दिख इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ दोस्तों आप मुझे अपना experience जरूर शेयर करना क्या आप kitchen waste compost बनाते हैं या नहीं comment में जरूर बताईएगा और मुझे शेयर करिएगा मुझे भी तो बता चले मेरे viewers kitchen waste compost बनाने में interested है या नहीं और क्या वो बनाते हैं या नहीं वीडियो को लाइक करने के साथ आपने family friends member के साथ जरूर शेयर करना और उन्हें भी बताना कि आप अपना kitchen waste किस तरह से reuse कर सकते हैं तैंक यू